अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं आपको यूट्यूब चैनल English Literature पे वेलकम कहती हूँ। हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है एक शॉर्ट स्टोरी The Dead, जो कि james joyce ने लिखी है। अच्छा, अब हम स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताती चलूँ आपको कि हम लोगों ने इस शॉर्ट स्टोरी को जिस सीक्वेंस में पढ़ना है वो सीक्वेंस होगा कि पहले हम देखेंगे राइटर एक्चुअली है कौन, ठीक है। नंबर वन, हमने राइटर को देखना है, राइटर को डिस्कस करना है। नंबर टू, राइटर ने इस शॉर्ट स्टोरीज़ के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स यूज़ की हैं, उन टर्म्स को डिस्कस करना है। नंबर थ्री, इस शॉर्ट स्टोरी का एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है, उस वो कॉन्टेक्स्ट क्या है उसको डिस्कस करना है। नंबर फोर, हम लोगों ने करेक्टर्स लिस्ट देखनी है कि करेक्टर्स बेसिकली कौन कौन से इसके अंदर आ रहे हैं, क्योंकि ये शॉर्ट स्टोरी करेक्टर्स से भरी पड़ी है। नंबर फाइव, हम शॉर्ट स्टोरी को क्रिटिकली डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब टाइम वेस्ट किए अपना टॉपिक स्टार्ट किए करते हैं। टाइम टाइम वेस्ट किए बगैर अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। करेक्शन ऑफ द सेंटेंस, चलो। The Dead by James Joyce. James Joyce जो हैं ये 2 फरवरी 1882 को पैदा हुए थे और 13 जनवरी 1941 में इनकी डेथ हो गई थी। ये एक आयरिश नॉवलिस्ट हैं, आयरिश आयरलैंड के रहने वाले नॉवलिस्ट जो नॉवल लिखता है, ठीक है। ये एक आयरिश नॉवलिस्ट हैं, ये एक पोइट हैं और ये एवेंट ग्रेड राइटर रहे हैं ट्वेंटियथ सेंचुरी के। एवेंट ग्रेड राइटर किसे कहते हैं? एवेंट ग्रेड वो बंदा होता है जो लिटरेरी फील्ड के अंदर कुछ इंट्रोड्यूस करवाए, कुछ नया इंट्रोड्यूस करवाए, कोई नई टेक्निक्स पे काम करे, ठीक है, और वो जो ओरिजिनल अपना वर्क पब्लिश करवाता हो, ठीक है। मेन काम क्या होता है? Something new, to introduce something new in the field of literature, ठीक है। उसको हम लोग एवेंट ग्रेड राइटर के नाम से मंसूब करते हैं, एवेंट ग्रेड कहते हैं हम लोग उसको। बहुत ज़्यादा जो ये फेमस हुए अपने यूलिसिस इनका नॉवल था उसकी बेस पे फेमस फेमस हुए, जो कि 1922 में लिखा गया। इसके अलावा जो इनके मेजर वर्क्स हैं वो है शॉर्ट स्टोरी का कलेक्शन है एक डबलिनर्स, जो कि 1914 में पब्लिश हो गया था। नेक्स्ट है a portrait of the artist as a young man, ये 1916 में पब्लिश हुआ था। फिनिगन्स वेक 1939 में ये पब्लिश हुआ था। ये इनके मेजर वर्क्स हैं, इन वर्क्स की बेस पे ये बहुत फेमस हुए और मोस्टली इनकी राइटिंग के अंदर हम लोगों को ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं। जो portrait of the artist as a young man है ये तो टोटली ही इनकी लाइफ बेस्ड नॉवल है। आगे चलते हैं, बात करते हैं कि ये किस चीज़ की टेक्निक्स को अपनी राइटिंग के अंदर यूज़ करते हैं। ये अपनी राइटिंग के अंदर सबसे पहली जो टेक्निक इस्तेमाल करते हैं वो है stream of consciousness, second use of epiphany है, थर्ड सिंबलिज्म है, फोर्थ इमेजिज्म है। ये चार टेक्निक हैं जो इनकी राइटिंग के अंदर बहुत दिखाई देती हैं हम लोगों को। इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा लिटरेरी डिवाइस यूज़ किए हैं इन्होंने, लेकिन ये मेजर लिटरेरी डिवाइसेस हैं जो कि अपनी राइटिंग में ये यूज़ करते हैं। डिस्कस करते हैं कि बेसिकली ये एक्चुअली में जो डिवाइसेस हैं इनके मतलब क्या है, इनकी डेफिनेशन क्या है।
सबसे पहले बात करते हैं हम लोग एपिफेनी की। एपिफेनी बेसिकली एक ग्रीक वर्ड है और इसका बेसिकली जो मतलब होता है वो ये होता है कि manifestation of God's presence in the world, ठीक है। लेकिन जेम्स ने इस टर्म को अपनी राइटिंग में अपने तौर पे इस्तेमाल किया है और इसकी एक डिफरेंट डेफिनेशन दी है। वो डेफिनेशन है कि a sudden movement of realization, a sudden movement of revelation. इसमें क्या होता है कि एक इंसान जो है वो कोई ना कोई गलती करता आ रहा होता है, करता का आ रहा होता है और सडन उसके सामने कोई ऐसी चीज़, ऐसी हैपनिंग होती है जिसको देख के उसकी आंख से पर्दा उठ जाता है और उसको एहसास होता है कि वो गलती पे था और उसकी स्पिरिचुअल मैनिफेस्टेशन हो जाती है जो कि उसको रिवील करती है एक चीज़ उसके सामने, उसकी आंखों के सामने। वो जो रेवलेशन होती है उसके सामने, तो उसको पता लगता है कि एक्चुअली मैं एक सही पाथ पे नहीं था, जो सही पाथ है वो तो ये था, सही रास्ता तो ये था, और वो सडन रियलाइजेशन उसको होती है। ये एपिफेनी होती है। इसने अपने हर नॉवल में एपिफेनी को बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। इवन कि वो इस शॉर्ट स्टोरी जो हम पढ़ने जाएंगे The Dead, उसमें भी उसने एपिफेनी का बड़ा जिक्र किया है। बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है इसके वर्क्स के अंदर एपिफेनी का। नेक्स्ट जो टर्म है वो है stream of consciousness. Stream basically कहते हैं नदी को, नदी का बहना। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस जो है ना, ये रेलेवेंट है स्ट्रीम ऑफ थॉट को, कि हमारे दिमाग के अंदर किस तरह से सोचों की नदियाँ बहती हैं। इन शॉर्ट कि किस तरह हमारा दिमाग जो है वो सोच के अंदर गुमा रहता है कि एक चीज़ सोचते सोचते दूसरी, दूसरी सोचते तीसरी, तीसरी के साथ चौथी, लिंक्ड हम सोचते ही रहते हैं, सोचते ही रहते हैं। This is called stream of consciousness. इसके अंदर क्या होता है, हम लोग मिसाल के तौर पे मैं बैठी आपको अभी पढ़ा रही हूँ या आपसे कुछ डिस्कस कर रही हूँ, करते मेरा अब माइंड है वो कहाँ चला गया, वो कुछ और सोच रहा है। मैं बाज़ार में गई थी, बाज़ार में हम लोगों ने बहुत ज़्यादा लोगों को देखा, बहुत रश था, रश रश के दौरान मेरा बैग गिर गया, बैग उठाया। मीन्स ये सारी स्टोरी क्या है, ये मेरे दिमाग में चल रही है, जो चल रही है उसको लिख दिया। This is called stream of consciousness. जो हम लोग हम लोगों ने इसका portrait of the artist as a young man पढ़ा था, उसमें भी क्या होता है, स्टीफन डेडालस है, उसकी स्टडी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस दिखाई गई दिखाई गई है, उसके सारी सोचों को दिखाया गया वहाँ पे। इन शॉर्ट सोचों को, सोचों के ऊपर बेस करता है नॉवल जो है वो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस होता है, जिसमें एक राइटर जो होता है वो उसका करेक्टर होता है, करेक्टर कहीं जाता है और करेक्टर की जो आगे सोच होती है वो दिखाई जाती है, ठीक है। इसके बाद जो टेक्निक ये यूज़ करता है अपनी राइटिंग के अंदर वो है सिंबलिज्म। सिंबलिज्म बेसिकली होता है वेल्ड मोड ऑफ कम्युनिकेशन, ढके छुपे अल्फाज में बातें करना। सिंबल जो होता है ना, एक ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, एक पर्सन भी हो सकता है, एक प्लेस भी हो सकता है, कि मतलब एक चीज़ किसी और चीज़ के लिए स्टैंड कर रही हो। मिसाल के तौर पर रेड लाइट पता है इंडिकेट करता है यहाँ तो डेंजर है, यहाँ से रुकना है। अगर ट्रैफिक लाइट्स की बात की जाए, येलो येलो लाइट इसका मतलब आपने गाड़ी स्टार्ट कर रही है। ग्रीन लाइट ये सिंबल है किस चीज़ का, गाड़ी को चला लेने का, ठीक है। तो सिंबल जो बेसिकली होता है वेल्ड मोड ऑफ कम्युनिकेशन होता है, ढके छुपे अल्फाज में बातें करना। इसने जो अपना रिस्पेक्टिव हमने पढ़ना है शॉर्ट स्टोरी, उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा सिंबल्स को यूज़ किया है और इसके अलावा भी इसने अपने बहुत ज़्यादा वर्क्स में सिंबलिज्म का यूज़ किया है।
इसके बाद है इमेजिज़म। इमेजिज़म बहुत ही इम्पोर्टेंट यहाँ पे हमारे पास एक टर्म है, क्योंकि वो उस हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में भी फ्लॉ फॉल कर रही है। क्योंकि अगर हम हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट की बात करें, जिस हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में लिखा गया है ये प्ले द द ये short story the dead, उसकी अगर बात करें तो 1912 की बात है कि 1912 में एक मूवमेंट थी इमेजिज़म की। वो मूवमेंट पोइट्री में एजरा पाउंड, हिल्डा और रिचर्ड एडलिंगटन थे, ठीक है। ये तीन बंदे थे, एजरा पाउंड, हिल्डा और रिचर्ड एडलिंगल्ट, ठीक है। इनको रिचर्ड एल्डिनगोटन भी कहते हैं और रिचर्ड एल्डिंगटन और रिचर्ड एडलिंगटन भी कहते हैं। एक्यूरेट स्पेलिंग मैं बता देती हूँ, R I C H A R D Richard, A L D I N G T O N Adlington, ठीक है। ये इनके एक्यूरेट स्पेलिंग है। अच्छा, बहरहाल ये तीन लोग थे, एक एजरा पाउंड थी, एक हिल्डा थी और एक रिचर्ड एडलिंगटन थे। ये तीनों ने इस मूवमेंट के ऊपर, इमेजिज़म के ऊपर काम किया था। इमेजिज़म का बेसिकली डेफिनेशन तो ये होती है कि हम इसके अंदर ना इमेजेस का यूज़ करते हैं, हमारा डायरेक्ट ट्रीटमेंट होता है थिंग्स के साथ, सब्जेक्टिव हो या ऑब्जेक्टिव हो, विद लिटिल और नो कमेंट्स। राइटर इसमें यह करता है, इमेजेस क्रिएट करता है माइंड के अंदर और कमेंट्स जो है वो थोड़े बहुत पास करता है, जो मेजर वर्क है वो उसका कमेंट्स के ऊपर नहीं होता। मिसाल के तौर पे थॉट्स, अगर सोचो की बात की जाए तो हमारे पास The Dead के अंदर एक करेक्टर है जिब्राइल नाम का, वो जो करेक्टर है वो मेन करेक्टर होगा, उसकी जो थॉट्स है ना वो सब्जेक्टिव हमारे पास इमेजेस क्रिएट करेंगी और जो उसके एक्शन है स्टोरी के अंदर वो ऑब्जेक्टिव इमेजेस हैं, ठीक है। वहाँ पर राइटर का लिटिल और नो कमेंट्स इंक्लूड होंगे, ये इमेजिज़म होता है। In short imagism is the use of images. Images के थ्रू जो है हम जो करेक्टर्स है करेक्टर के माइंड के अंदर हम लोग इमेजेस क्रिएट कर देते हैं थ्रू राइटिंग। करेक्टर कौन है, मैं यहाँ पे बेसिकली ऑडियंस की बात कर रही हूँ, रीडर की बात कर रही हूँ। हम being a reader through writing of the writer, जिस तरह अब वो थॉट्स का यूज़ कर रहा है सब्जेक्टिव फॉर्म में हो या फिर ऑब्जेक्टिव फॉर्म में हो तो एक्शन का यूज़ कर रहा है, उसके थ्रू हमारे माइंड में एक पिक्चर्स क्रिएट होती है। अब मैं आसान करके बताती हूँ इसी बात को, इमेजिज़म है क्या। ये एक ऐसी मूवमेंट है, ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर राइटर अपनी सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव अप्रोच यूज़ करके रीडर के दिमाग के अंदर इमेजेस क्रिएट करता है, ठीक है। शायद आपको अब इंशाअल्लाह ताला समझ आ गई होगी। आगे चलते हैं हम लोग, अब बात करते हैं The Dead की कि The Dead बेसिकली है क्या। The Dead बेसिकली एक शॉर्ट स्टोरी है जो कि हिस्सा है डबलिनर्स का। ये एक फाइनल शॉर्ट स्टोरी है इस कलेक्शन के अंदर और ये बेस्टेस्ट वर्क माना जाता है जॉयस का और इसके अंदर 15,672 वर्ड्स हैं, इसी वजह से इसको नोवेला भी कहा जाता है। नोवेला बेसिकली क्या होता है, नोवेला ना तो शॉर्ट स्टोरी होती है ना ही नोवेल होता है। नोवेला एक ऐसा वर्क होता है जो कि नोवेल से छोटा, शॉर्ट स्टोरी से बड़ा हो, ठीक है, उसको नोवेला कहते हैं।
और इसीलिए इसकी, क्योंकि ये इतने ज़्यादा वर्ड्स इंक्लूड होने की वजह से इसको हम लोग नवेला भी समटाइम्स कहते हैं। और इसके अंदर जो बातें डिस्कस की गई हैं वो बेसिकली हिस्ट्री ऑफ आयरलैंड जो है हम देखेंगे इसके अंदर दिखाया गया है कैसे कॉलोनियलिज्म का टाइम पीरियड था, इन शॉर्ट ब्रिटिश ने किस तरह से रूल ओवर किया था आयरलैंड को, आयरिश पीपल को, वो हम देखेंगे इसके अंदर। इसके साथ साथ हम देखेंगे डबलिनर, जो डबलिन जो है वो बेसिकली एक सिटी थी और वहाँ पे किस तरह से लोग स्पिरिचुअली पैरालिसिस हो गए थे, लोगों के अंदर वो जो कॉन्सेप्ट ऑफ रिलीजन था वो चला गया था। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक और कॉन्टेक्स्ट है, वो है नित्शे की philosophy the God is dead, वो वाला भी इसके अंदर कॉन्टेक्स्ट आ जाता है, हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि यहाँ पे तीन मूवमेंट आ गई थी, एक मार्क्सिज्म की आ गई थी कार्ल मार्क्स की, एक नित्शे की फिलोसफी आ गई थी और एक सिगमंड फ्रायड की फिलोसफी आई थी। Sigmund Freud stream of consciousness की बात करता है, कार्ल मार्क्स क्लास सिस्टम की बात करता है और नित्शे जो है वो गॉड की एग्जिस्टेंस को ही नहीं मानता, और ये चीज़ भी इस स्टोरी के अंदर दिखाई गई है। स्टोरी जो है वो सारी थ्रू एंड थ्रू एक ही करेक्टर के गिर्द घूम रही है और वो करेक्टर बेसिकली कौन है? जिब्राइल कॉनरे। इस स्टोरी के अंदर जो उसने एलिमेंट यूज़ किया है वो रियलिस्टिक स्टाइल है। इसका स्टाइल बहुत रियलिस्टिक है, ये स्टोरी रियलिज्म बेस्ड है। इसने सिंबलिज्म का इस स्टोरी के अंदर यूज़ किया है, इसने एपिफेनी का इसके अंदर यूज़ किया है। एपिफेनी के अलावा इसने बहुत ज़्यादा जो कैरेक्टर्स हैं उनके अंदर उसको डेथ को रेफ़र किया हुआ है, यानी कि जो टू डेथ है, डेथ का वर्ड जो है बहुत ज़्यादा लिंक करता है डिफरेंट कैरेक्टर्स के साथ इसके अंदर। और बहुत ज़्यादा जो करेक्टर इसके अंदर ऐसे भी हैं जो कि जॉयस के रियल लाइफ टाइम में उससे मिले हुए हैं और जॉयस उनको रियलिटी में जानता था और उसने अपनी इस राइटिंग के अंदर उन करेक्टर के रोल को डिपिक्ट किया है। यहाँ हमारा ये पार्ट हम ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम करेक्टर्स को डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you so much for watching our video. Please subscribe our channel. अल्लाह हाफिज़।